दोस्तों, आप लोग मेरे चैनल में स्वागत है। आज नई recipe लेकर आई हूँ। खाने में इतने टेस्टी और कुरकुरे भी होते हैं तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। दोस्तों, चिप्स के मसाले को तैयार करूँगी। एक चम्मच काला नमक है, एक चम्मच चाट मसाला है, एक चम्मच लाल मिर्चा है और मिक्स करेंगे। ये सब मसाले से चिप्स चटपटा लगेंगे और टेस्टी भी लगेंगे। दोस्तों, तीन बड़ा साइज़ के आलू है। आलू को दो तीन पानी धो लिया है। आलू को छिलका निकाल दिया है। आलू को छीलने के बाद फिर भी दो पानी धो लिया है कि कालापन नहीं रहेगा। आलू को जो गोल गोल काले काले है वे चाकू के नोक से हम निकाल लेंगे। दोस्तों, ये आलू स्टैंड है, इसमें बहुत अच्छा चिप्स निकलता है, एकदम पतला निकलता है। पहले आपको एक आलू को चिप्स निकाल कर दिखाऊँगी। ऐसा आलू चिप्स निकाल रहे हैं। सारा आलू को चिप्स निकाल दिया है और दो तीन पानी धो लिया है। दोस्तों, चार पांच चिप्स को एक साथ रख कर चाकू से कट करेंगे। एकदम सलाई का तीला जो होता है उसी तरह कट करेंगे। उसी तरह सारा आलू को हम कट करेंगे। कट करने के बाद हम पानी में रख दूंगी, कालापन नहीं पड़ेगा। दोस्तों, एक कोई कपड़ा पर रख कर आप आलू रख दीजिए। उसके बाद सूखा कपड़ा से थपथपाइए। थपथपाने के बाद जितना पानी एक्स्ट्रा रहेगा वे सूख जाएगा। दोस्तों, एक बड़ा साइज के कढ़ाई लेंगे, उसमें हम तेल डालकर गरम करेंगे। गरम हो जाने पर जो चिप्स काटे हैं वे हम डालकर फ्राई करेंगे। गैस को कम फ्लेम पर फ्राई करने से चिप्स कुरकुरे होंगे। आप घर पर बाज़ार जैसे आलू के चिप्स बनाना चाहती हैं तो टिप्स का इस्तेमाल ज़रूर करें। आपको बाज़ार वाला चिप्स जैसा टेक्सचर और स्वाद मिलेगा। मिलने के बाद हम गर्मा गर्म चिप्स को छन्नी में निकालूंगी। जितना एक्स्ट्रा तेल होगा वह निकल जाएगा। बच्चों को चिप्स बहुत पसंद होते हैं और बाज़ार से इसे ख़रीदना सही नहीं होता है, तो बच्चों को कई बार चिप्स खाने से मना करना मुश्किल हो जाते हैं। उसी ते, तेल में फिर से मैं दूसरा स्टेप आलू चिप्स डालूंगी। डालने के बाद गैस को मीडियम करके फ्राई करना है। दोस्तों, बच्चों को कितना पसंद है आलू चिप्स खाना पसंद करते हैं, तो हर घर पर बनाना बहुत आसान है। बनाने में एकदम आसान तरीका है। आलू काटो और फ्राई करो, देखिए इतना आसान है आलू चिप्स। थोड़ा सा मूंगफली फ्राई करेंगे, चिप्स में बहुत अच्छा लगेंगे। दोस्तों, आलू चिप्स रेडी हो गए हैं। उसमें फ्राई किया हुआ मूंगफली डालेंगे। उसके बाद मसाले को डालेंगे।
और मिला देंगे और गर्मा गर्म खाइए और बच्चों को खिलाइए और पड़ोसियों को खिलाइए। के बाद कोई डिब्बा में रखिए, एक सप्ताह तक खाइए। मेरा recipe कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। जवाब देने के लिए तैयार हूँ। हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.